Hello traders and welcome to the studio members. आज का ये वीडियो एक क्लास रिकॉर्डिंग है, chart रीडिंग के ऊपर एक डिटेल्ड डिस्कशन किया है, लेकिन 40 मिनट, 50 मिनट या एक घंटे की वीडियो में इस chart रीडिंग जैसे बड़े कॉन्सेप्ट को कवर नहीं किया जा सकता। तो अभी इसके ऊपर बाकी और भी सारी क्लासेस होंगी, बट जितना हो सकता है इस एक वीडियो के अंदर हम ये क्लियर, ये डिफाइन करने की कोशिश करेंगे कि कैसे हम लोग chart रीडिंग को अपने फेवर में यूज़ कर सकते हैं। अब क्योंकि ये क्लास रिकॉर्डिंग है तो समय काफ़ी रहता है क्लास के दौरान में, तो छोटी-छोटी चीज़ को भी थोड़ा सा डिस्कस करते हुए कभी कहीं पर ऐसा लगेगा कि स्ट्रेच हो रही हैं सारी चीज़ें, लेकिन फिर भी वो इसमें मिलेंगे आपको। तो कहीं पर भी अगर आपको ऐसा लगे तो वीडियो की जो स्पीड होती है उसको बढ़ा देना 1.5 या जो भी आपको अपनी फैसिलिटी के अकॉर्डिंग लगे उसको कर देना। लेकिन अगर पूरा वीडियो ध्यान से देखते हो तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। एंड अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कुछ क्वेश्चंस भी रहते हैं तो उसे कमेंट कर दीजिएगा। Thanks. एंड Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। करीब एक घंटे का वीडियो है ये। आई एम डैम श्योर कि इस वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा आपको होगा। तो आप अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज बेसिकली हम लोग डिस्कशन करेंगे chart रीडिंग के ऊपर, एक Professional वे में चार्ट्स को कैसे रीड कर सकते हैं या कैसे उसका एक सही तरीका क्या होता है रीड करने का। Professional इन द सेंस के परफेक्ट, परफेक्शन के साथ में। और परफेक्शन लाइक के एक स्टेज नहीं होती कि हमने ऐसे chart रीड करना सीख लिया तो इट्स कॉल्ड परफेक्शन। वो एक तरह का स्टेप बाय स्टेप आप अप साइड की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। अगर ग्रो कर रहे हो चार्ट्स रीड करने में डे बाय डे, अगर ग्रो कर पा रहे हो खुद को, तो इट्स कॉल्ड प्रोफेशनलिज्म, कि आप एक परफेक्शन की तरफ बढ़ते जा रहे हो। जैसे मन में आया वैसे ही चार्ट्स पढ़ दिए, जहाँ पर भी मन में आया लेवल्स डाल दिए, उन लेवल्स के पास में कंफर्मेशंस ली, मिली नहीं मिली मतलब नहीं है, एक सिंपल क्लोजिंग या ये नहीं करना। Chart रीडिंग देखिए तरीके कई सारे हैं चार्ट्स को पढ़ने के। अभी बहुत ज़्यादा अगर हम उसको न्यूमेरिक्स में लिख देंगे या कोट्स में लिख देंगे तो ये हो जाएगा आपके लिए कॉम्प्लिकेट। थोड़ा सा आसान लैंग्वेज में ये एक तरह का पॉइंट ऑफ व्यू है, जो चीज़ हम बता रहे हैं ना ये पॉइंट ऑफ व्यू है। Chart रीड करने का मतलब क्या हुआ? Chart रीड अगर हम करें तो उसके पीछे का पर्पस क्या है, क्या रीज़न है, क्यों हमें chart रीड ही क्यों करना है। अगर ट्रेड लगाना है तो कहीं से भी लगा दें, क्योंकि प्राइस किसी भी एक पॉइंट को मार्क कर लो, उसको दो जोन्स में डिवाइड कर देगा, अप साइड की तरफ मार्केट तो अप साइड, डाउन साइड की तरफ तो डाउन साइड। अगर ऐसे करना तो कोई भी chart निकल आएगा। Chart रीड करना ज़रूरी ही क्यों है, क्यों हम लोग, इसका पर्पस क्या है रीड करने का, ताकि हमें एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन मिल पाए। पॉइंट ऑफ एक्शन मिले, ये समझ में आ जाए कि पर्टिकुलर एक वो chart जिसके अंदर एंट्री लेने की सही जगह क्या है, स्टॉप लॉस लगाने की सही जगह क्या है, या फिर एग्जिट की सही जगह क्या है। ये ये समझ में आ जाए हमें ना, हम इसीलिए तो अपने चार्ट्स को रीड कर रहे हैं। पीयूए का मतलब पॉइंट ऑफ एक्शन, जहां से हमें पढ़ना है, जहां से उसके अंदर लेवल्स अपने क्रिएट करने हैं, इसलिए हम चार्ट्स को रीड कर रहे हैं। यूं ही नहीं कि एक फॉर्मेलिटी कि अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो कुछ भी हमने चार्ट्स के ऊपर लाइन्स वगैरह ड्रॉ कर दी तो एक फॉर्मेलिटी हो गई। तो अगर हम लोग रीड करें किसी चार्ट को तो मालूम कि हम इसको पढ़ क्यों रहे हैं, हमें लास्ट में इसके अंदर से रिजल्ट क्या चाहिए, उस रिजल्ट के लिए हम रीडिंग्स करेंगे। तो हो सकता है जब चार्ट रीड करो तो लास्ट में आप उस रिजल्ट तक पहुंचो। चांसेस हैं कि एक दिन में ना पहुंच पाओ, दो दिन में ना पहुंच पाओ, साल भर दो साल लगे आपको, लेकिन वहां तक पहुंचोगे। बट अगर फॉर्मेलिटी के लिए कि देखा है सबको, एंट्री लेने से पहले कुछ कुछ तो पढ़ते हैं, ये कैंडल वो कैंडल पढ़ करके आप भी कर दो। Point of action, entry, stop loss, target plus chart reading. अभी ये चार्ट रीडिंग करने के क्या क्या मेथड्स हैं? जनरली सबसे मेजर जो रोल प्ले करता है वो है अपना प्राइस। प्राइस के बाद में आता है वॉल्यूम्स। ये मेथड्स हैं। अभी और आप चार्ट रीडिंग्स में जाओगे तो बहुत सारे मेथड्स आपको मिलेंगे। लास्ट में समझ में आएगा कि मतलब इतने सारे मेथड्स हैं ना चार्ट को रीड करने के, कोई आर एस आई से पढ़ रहा है, कोई मूविंग एवरेज से पढ़ रहा है, कोई बॉलिंजर बैंड से पढ़ रहा है, तो थीटा गामा जो भी है, सब लोग अपने चार्ट्स को रीड कर। हमारा अपना क्या मानना है कि हम चाहे जिस भी मेथड से रीड करने के लिए जाएं, वो मेथड जो बनते हैं, डेवलप होते हैं, वो प्राइस और वॉल्यूम से ही डेवलप होते हैं। अगर आर एस आई भी कोई रिजल्ट आपको दे रहा है, ओवर सोल्ड ओवर बॉटम ऐसा कुछ बता रहा है, तो कहाँ से आ रहा है? कहीं आसमान से थोड़ी ना उसके अंदर डाटा कलेक्ट करके बता रहा है। वो तो जब ऑर्डर लग रहा है मार्केट के अंदर, उन ऑर्डर्स को कैलकुलेट कर रहा है, उसके कैलकुलेशंस के बाद में कुछ रिजल्ट्स दे रहा है। तो जब मार्केट में ऑर्डर लग रहा है, सबसे पहले समझ में कहाँ आता है? वॉल्यूम्स में, वॉल्यूम्स और कैंडल्स में। वॉल्यूम्स एंड कैंडल्स के फॉर्म हो जाने के बाद में दूसरा कोई इंडिकेटर अपनी कैलकुलेशंस निकालता है, जिसके रॉन्ग होने के चांसेस बहुत हाई होते हैं। हमें उन इंडिकेटर्स पर जाना ही नहीं है। तो रीड करने के जब आप पूरी मार्केट पढ़ लोगे ना, समझ लोगे, तो समझ में आ गया प्राइस एंड वॉल्यूम से बेहतर और कुछ नहीं। चार्ट जितना क्लीन रहेगा उतना ही अच्छा लगेगा, उतना ही अट्रैक्टिव दिखेगा, उतना ही आप उसके अंदर इन्वॉल्व हो पाओगे। वरना हमने तो अपनी लाइफ में ऐसे ऐसे चार्ट्स देखे हैं कि जिसमें आपको कैंडल्स दिखाई ही नहीं पड़ेंगी, इतने इंडिकेटर्स लगा के रखते हैं, वहां पर कैंडल्स छोड़ करके बाकी सब कुछ दिख रहा है। सबसे ज़रूरी पॉइंट प्राइस एंड वॉल्यूम से, इनके आधार पर ही हम लोग कोई भी चार्ट रीड करेंगे, इसके अलावा और कुछ नहीं। ओके, अच्छा एक चीज़ आपने देखी होगी, एक होता है ट्रेंडिंग, ट्रेंडिंग और ट्रेडिंग। ट्रेडिंग, ट्रेंडिंग और ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है? एक होता है ट्रेडिंग रेंजेस और दूसरा ट्रेंडिंग रेंजेस। ट्रेडिंग और ट्रेंडिंग रेंजेस क्या होती है? प्राइस ने किसी भी एक जगह प्राइस को हमने मार्क करना शुरू किया, ड्राइंग्स वगैरह सही बनती नहीं हमसे। ट्रेंडिंग का मतलब होता है कि जब प्राइस किसी रेंज को ब्रेक करके या फिर किसी भी रेंज को ब्रेक करके प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ निकल जाए, तो ये जो रेंजेस होती हैं कि प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर रुका हुआ है, विच इज कॉल्ड रेंजेस, वो होंगी ट्रेडिंग रेंजेस। ट्रेडिंग रेंजेस। और जब प्राइस किसी भी एक दिशा में मूव कर दे, किसी भी एक दिशा में मूव कर दे, वो होता है ट्रेंडिंग रेंजेस। अच्छा, ये सब लिख करके क्या मिल जाएगा हम लोगों को? जो भी हम ट्रेडिंग ट्रेंडिंग वगैरह लिख रहे हैं, सब क्या है? इससे नया क्या मिल जाएगा? वही तो chart है ना जो हम लोग देख रहे हैं, समझ रहे हैं इतने दिन से, उसमें ये नए नए शब्द डाल देने से ट्रेडिंग रेंजेस और ट्रेंडिंग और ये पॉइंट ऑफ एक्शन वगैरह ये सब लिख देने से चेंज क्या हो जाएगा? chart तो जैसे चल रहा तो वैसे ही चलेगा। चेंज हो जा, कोशिश ये करते हैं कि जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना मार्केट को देखने का, वो चेंज हो। चेंज करने की ज़रूरत ही क्यों है? क्या जैसा है वैसा ठीक नहीं है? तो मेरे हिसाब से अगर जैसा है वैसा ठीक है तो उससे प्रॉफिट निकलना चाहिए। अगर उससे पैसा नहीं बन पा रहा है या फिर पैसा बनना उसको दूसरे स्टेज में डाल दें, फर्स्ट स्टेज में chart को, chart समझ में तो आना चाहिए। जो पॉइंट ऑफ व्यू मेरा इस वक्त है, प्रेजेंट टाइम में है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हमें हमारा chart समझ में आ रहा है तो तो ठीक है, अगर नहीं समझ में आ रहा तो अपने उस पॉइंट ऑफ व्यू को चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है। अदरवाइज अगर हम रिजिड रहेंगे कि हम chart को जैसे देख रहे हैं बिल्कुल हम वैसे ही देखेंगे, हमें मतलब ही नहीं है अपने पॉइंट ऑफ व्यू को चेंज करने से। क्यों चेंज करें? वो भी तो नेचुरल ही है ना, क्यों चेंज करेंगे हम? तो ज़रूरत तब पड़ती है चेंज करने की जब पुराने पॉइंट ऑफ व्यूज़ हमारे हमारे फेवर में काम नहीं करते हैं, वो हमारे लिए ब्रेकर्स बनाते हैं। ऐसा होता क्यों है? क्योंकि मार्केट को देखने का जो तरीका है, एक्चुअली सही पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन आपको बहुत कम लोग करते हुए दिखाई पड़ेंगे। ज़्यादातर आप लोग तो इसी मार्केट से है ना, हमारे पास ऐसा कोई भी नहीं है एक दो लोगों को छोड़ करके कि जिसके पास साल भर से कम का एक्सपीरियंस हो। सभी लोग, आई थिंक सभी लोग करीब चार साल पाँच साल से मार्केट में काम कर रहे हो, कुछ कुछ लोग तो दस दस साल से काम कर रहे हैं, वो हैं ग्रुप में हैं। तो जो एक्सपीरियंस होल्डर है, आप लोग समझ पा रहे होगे इस चीज़ को, आप लोग जानते होगे कि मार्केट में ज़्यादातर लोग जो बात करते हैं ना, ऑप्शंस कर लो, ऑप्शंस करो, जल्दी पैसा बनेगा। मतलब वो एक पैसा बनाने का एक क्विक माइंडसेट, जल्दी से पैसा बनेगा, ऐसे पैसा बन जाएगा। मतलब वो जो लुभाने का तरीका होता है ना, कितना आसान है मार्केट में पैसा बनाना। एक बारह साल दस साल का बच्चा भी पैसा बना लेगा। मतलब उसके पीछे की जो साइकोलॉजी काम करती है कि इस तरह से मार्केट को पोर्ट्रे किया जाता है, कितना आसान है बनाना और बड़ी जल्दी बनता है, पंद्रह मिनट बीस मिनट में बन जाता है। आजकल तो वैसे भी है, कोई ज़रूरत नहीं है chart को देखने की, कोई ज़रूरत नहीं कैंडल्स को देखने की, कोई ज़रूरत नहीं वॉल्यूम्स को देखने की, आप बस मोबाइल ऑन करो, पैसा बन जाएगा। ऐसे ऐसे भी हमने एड्स देखा कि चलते हैं कुछ सोशल मीडिया पर। हम ये चीज़ इसलिए बता रहे हैं क्योंकि जब इस तरह के आप एड्स देखोगे जो बता रहे हैं कि दस मिनट और पंद्रह मिनट में पैसा बन सकता है, वो आपको इतना लंबा चौड़ा ज्ञान काहे को देंगे? क्या उनको ऐसा आ गई इमरजेंसी कि आपको इतनी ये सारी चीज़ें बताएंगे कि प्राइस की एक ये रेंज, एक ब्रेकआउट, वापस से प्राइस एक रेंज में रुका है, फिर से ब्रेकआउट। अरे ये सब करने में पूरा पूरा दिन चला जाता है, चालीस चालीस पैंतालीस पैंतालीस कैंडल चली जाती है इसमें। वो तो दो चार कैंडल में ही प्रॉफिट बनवा रहे हैं। तो जो पूरी मार्केट में, पूरी मार्केट को देखो, अभी हमने कहा ना कि यहाँ पर पाँच से दस साल तक के एक्सपीरियंस के लोग बैठे हुए हैं। आप इस चीज़ को देखो कि जो दो और चार कैंडल्स को पढ़ाने के लिए जितनी इंफॉर्मेशन हमें मिल रही है, जितनी नॉलेज, नॉलेज भी नहीं बोलेंगे, जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिल रही है, हम उसी को समझते हैं कि दिस इज कॉल्ड मार्केट. आप एक्चुअल से मार्केट रीड करने जाओगे आपका सर दर्द करने लगेगा, जैसा कि हर फील्ड में होता है। इसलिए ज़रूरत पड़ती है कि जो पुराने नियम हैं या जिस तरह से आप लोग चार्ट्स को रीड कर रहे हो, दस मिनट पाँच मिनट में दो चार पाँच कैंडल्स को एक मिनट का टाइम फ्रेम, दो मिनट तीन मिनट का टाइम फ्रेम लगा करके रीडिंग कर रहे हो ना, वहाँ पर जाएगा थोड़ा सा, वो बहुत बेकार सा सिस्टम हमें लगता है। तो इसलिए ज़रूरत है उसको चेंज करने की। आप पढ़ो, आप प्राइस को पढ़ो। प्राइस में देखिए कुछ टेक, कुछ कुछ थीम होती है, कुछ टेक्निक्स होती हैं। टेक्निक्स का मतलब एक अपने पास देखिए काफ़ी पहले एक वो हुए थे टेक्निकल ट्रेडर्स इन जो कि ट्रेड वगैरह किया करते थे, डारवास। डारवास बॉक्स के नाम से एक सिस्टम प्रसिद्ध हुआ उनका, फेमस हुआ, जिसके अकॉर्डिंग कहा जाता है कि उन्होंने बहुत अपने समय के सबसे अमीर ट्रेडर थे और शायद उस वक्त के सबसे बड़े फाइनेंशियल लीडर थे वो एक तरह के। उन्होंने ट्रेड करके पैसा बनाया, बहुत पैसा बनाया। तो न्यूज़पेपर में उनके जो सिस्टम्स थे वो कुछ प्रकाशित किए गए, उसके ऊपर तो आपको तमाम बुक्स इस वक्त मिल जाएंगी डारवास बॉक्स के नाम से। उनका क्या कहना था, सिंपल सी वो ये, क्योंकि पहले तो चार्ट्स वगैरह थे नहीं, जो न्यूज़पेपर में डाटा उनको मिलता था मार्केट को लेकर के, उसके अकॉर्डिंग वो अपनी एनालिसिस करते थे, चार्ट बनाते थे। तो उससे ये समझ में आया कि ऐसा है कि मार्केट कुछ समय तक ट्रेड करती है और उसके बाद में ट्रेंडिंग होती है, फिर से ये ट्रेड करती है और फिर ट्रेंडिंग होती है, अगेन ये ट्रेड करेगी और फिर से ये ट्रेंडिंग होगी, चाहे वो डाउन की तरफ हो चाहे वो अपसाइड का मतलब कि प्राइस एक रेंज में, देखो मार्केट को देखो, अब आप जैसे ही किसी भी चार्ट को देखने के लिए जाओगे ना, आपका एक पॉइंट ऑफ व्यू चेंज होगा, आपको समझ में आएगा। हो सकता है कुछ लोग ये चीज़ें जानते भी हों, लेकिन ज़रूरी नहीं कि सब लोग जानते हों। तो प्राइस क्या करता है ना, पहले एक रेंज में ट्रेवल करता है, ब्रेकआउट के बाद में देखोगे आपके मूव मिलता है। तो प्राइस एक रेंज में ट्रेड करता है, ब्रेकआउट के बाद में मूव, वापस से प्राइस ट्रेड कर रहा है, ब्रेकआउट। हमें देखना क्या है, हमें देखना है कि मार्केट कब इस कंडीशन में है और कब अपने आप को रेडी कर रही है यहां तक पहुंचने के लिए। मार्केट कब इस कंडीशन में है और कब रेडी हो रही है ब्रेकआउट के लिए। समझते चलिए एक एक बात को। हमारा सबसे पहला काम है कि मार्केट जब ट्रेड कर रही हो, ट्रेंडिंग, ट्रेडिंग जोन में हो, ट्रेडिंग सिचुएशन में हो, उसके अंदर रेंजेस जो फॉर्म हो रही है वो ट्रेडिंग रेंजेस फॉर्म हो रही हो, हमें ये समझना होगा। इसलिए हमने आपसे कहा था कि शुरुआत में हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे। ये समझ में आ गया कि प्राइस हमारा ट्रेड कर रहा है या नहीं कर रहा है। अब इसके बाद में जैसे ही प्राइस के अंदर इसके ब्रेकआउट ये होते हैं ना, हमें ये देखना होता है। इसलिए हमने आपसे कहा कि एक एक फॉर्मेशन जो हम पढ़ा रहे हैं ना, उसके ऊपर पूरे पूरे हफ्ते प्रैक्टिस करो और सिर्फ फॉर्मेशन के थ्रू जो भी लेवल निकलेगा, जो भी एरिया निकलेगा, उस एरिया के पास में प्राइस की हो रही मूवमेंट को देखोगे, सिर्फ वॉच करोगे कि प्राइस जब इस वाली जोन में आ जाएगा ना तो वो एक्चुअली किस तरह के मूव्स करता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि ब्रेकआउट के बाद में प्राइस नीचे नहीं जाने की बजाय ये ऊपर भाग जाता हो। ऐसे हमारा काम क्या है? हमारा काम है कि प्राइस जब ट्रेड कर रहा हो तब हम उसे देख करके ये समझ पाए कि हाँ अभी ये ट्रेडिंग जोन में है और now it is in trending zone, अभी ये ट्रेडिंग जोन में है and now it's in trending zone. समझ पा रहे हैं ना? आप कोई भी chart उठा लो उस सब में। अब देखिए जैसे ओपी यूएसडीटी का ये chart चल रहा है, ये एक तरह के ट्रेडिंग जोन में ही तो है। ये क्या है? ये ट्रेडिंग जोन ही तो है और इसके ऊपर से सीधे गिर के आ गई ना मार्केट डाउन साइड की तरफ। और जब तक ये नहीं गिरी थी तब तक क्या थी? क्या हम इसको ट्रेडिंग जोन बोल सकते हैं? या ये पूरा एक जो जोन है उसे हम ट्रेडिंग जोन बोल सकते हैं? यहाँ से देख लो, एक ट्रेडिंग जोन पूरा ब्रेकआउट के बाद में सीधे नीचे की तरफ। ये इतना आसान नहीं है कि आपने बस दो लाइन बना दी और काम हो गया। ये है ना, ये एक ट्रेडिंग जोन है। ये वाले जो मूव हो रहे हैं आपके कि प्राइस जब हमारा एक डायरेक्शन में, इस एक जगह से जब एक डायरेक्शन में जा रहा है, क्या हम इसको समझ पा रहे हैं? प्राइस हमारा एक डायरेक्शन में जा रहा है, क्या हम इसको समझ पा रहे हैं? या फिर जब हमारा प्राइस एक साइडवे जोन में, तो हम इसको क्या समझ पा रहे हैं? कोई भी chart, अब दुनिया का कोई chart उठा लो, उसको रीड करने का सबसे बेसिक थीम, सबसे बेसिक नेचर यही है कि आपको ये समझ में आना चाहिए कि प्राइस हमारा एक ट्रेंडिंग जोन में है या ट्रेडिंग जोन में। अभी प्रेजेंट कंडीशन में ये एक ट्रेंडिंग जोन में चल रहा है, ठीक है। ये पहली चीज़ हुई। अब आते हैं हम लोग अपने सेकंड एलिमेंट के ऊपर। अच्छा, वॉल्यूम्स के क्या मेथड्स होते हैं देखने के? टू टाइप ऑफ मेथड्स हैं वॉल्यूम्स को रीड करने के। सबसे पहला, जब भी एक कोई कैंडल फॉर्म हो रही हो, वॉल्यूम ब्रेकआउट का मतलब क्या होता है कि अपनी प्रीवियस कैंडल से ज़्यादा किसी भी कैंडल के अंदर अगर वॉल्यूम आ रही है, which is called volume breakout. मान लीजिए तीन कैंडल्स गिरते हुए क्रम में और चौथी कैंडल फिर से वॉल्यूम्स के उसमें बन गई, कम वॉल्यूम के साथ बन गई, तो ये क्या वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हैं? ये वॉल्यूम्स, वॉल्यूम्स ब्रेकआउट नहीं है। वॉल्यूम ब्रेकआउट कब होंगे? अपनी लास्ट कैंडल से ज़्यादा की वॉल्यूम जिसमें भी आ गई, ये वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो जाते हैं। यहाँ से ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट है, ये भी वॉल्यूम के ब्रेकआउट है। अपनी लास्ट कैंडल से ज़्यादा वॉल्यूम आ गई, वॉल्यूम के ब्रेकआउट है। और वॉल्यूम्स इसी क्रम में आगे की तरफ बढ़ती रहती हैं।
प्राइस अपनी एक रेंज बनाता है, रेंज के बाद में जैसे वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं वो कुछ देर तक एक दिशा में मूव करता है। फिर से देखिए प्राइस एक ट्रेडिंग जोन में आता है। ट्रेडिंग जोन में आने के बाद में जैसे प्राइस के ब्रेकआउट्स होते हैं वो एक ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग जोन में कोशिश करता है मूव करने की। ये जो हरकत हम लोग देखते हैं, ये वाली हरकत, ये होती है लोअर टाइम फ्रेम की। इसके बाद में जब हम प्राइस की रेंजेस को, अभी इसको हम chart पर दिखाएंगे आपको, जब हम लोग प्राइस की रेंज को मार्क करते हैं तो इस रेंज को प्राइस जब ब्रेक करता है वॉल्यूम के साथ में, तो यहाँ पर जो वॉल्यूम की रीडिंग्स हैं ये थोड़ी सी चेंज हो जाती हैं, जो कि बहुत इंपैक्ट डालती है हमारे चार्ट्स की रीडिंग के ऊपर, बहुत मतलब मेजर, बहुत बड़ा इंपैक्ट डालती हैं। अभी इसे chart पर हम लोग समझेंगे चल के। price action में एक चीज़ आती है, ये जो ब्रेकआउट होते हैं ये कितने ज़रूरी होते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि प्राइस एक ही बार में सारे ऑर्डर्स फिल करके नीचे की तरफ चला जाता है। इसके पीछे का जो साइंस है, प्राइस की जो साइंस है वो क्या है, कई बार ऐसा होता है कि प्राइस हमारा हमारे लेवल के नीचे ब्रेकआउट हुआ और सीधे नीचे की तरफ चला गया, सारे क्वांटिटीज एक्टिवेट हो गए। कई बार ऐसा होता है कि प्राइस एक रिट्रेसमेंट करने आता है, बचे कुचे जितने भी ऑर्डर्स होते हैं उनको सबको लेने के लिए इधर की तरफ आएगा। और वरना कई बार अप साइड की तरफ मार्केट जाती है, इनके सब के स्टॉप लॉस लेगी, इसके बाद में प्राइस फिर हमारा डाउन साइड की तरफ जाएगा। हमें जिस सिचुएशन की तलाश होती है कि प्राइस हमारा इस वाली रेंज की, जो ब्लू टिक हमने मार्क किया है, यहाँ से मार्केट डाउन साइड की तरफ जाए, अप मूव, और प्राइस हमारी रेंज को छोड़ दे। कुछ रेंज यहाँ पर अनफिल्ड होनी चाहिए। स्मार्ट मनी के अंदर इसे बोलते हैं ऑर्डर ब्लॉक्स। उतना कॉम्प्लिकेट नहीं करेंगे इसको, बहुत सिंपल वे में समझ। स्मार्ट मनी का सबसे बड़ा ड्रॉबैक हमें ये लगता है ना कि वहाँ पर चीज़ें इतनी कॉम्प्लि हैं आसान, लेकिन इतना कॉम्प्लिकेशंस के साथ में बताई जाती हैं जिसका कोई जवाब नहीं। price actions में हम तो ये करते हैं कि बहुत आसान आसान तरह से सारे कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करते हैं, और उसमें लगे पड़े हैं चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे, सात घंटे, दिन में सब लड़के ऐसे लगे पड़े हैं। उनके हिसाब से वो बहुत बड़ा स्मार्ट मनी का कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं, और लास्ट में क्या होता है समझ में नहीं आ रहा। स्मार्ट मनी का सबसे बड़ा ड्रॉबैक हमें यही लगता है, इतना कॉम्प्लिकेट किया गया ना, बिल्कुल साइंस एमएससी बीएससी की बुक में जितने रूल्स लिखे होते हैं ना, उस तरह का हमें लगता है एसएमसी के अंदर तो, जबकि इसी को हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं। ये वाला जो स्ट्रक्चर हम लोग फाइंड करते हैं, रिकॉर्ड हो रहा है, हाँ, ये वाला स्ट्रक्चर हम लोग चार्ट्स पर फाइंड करेंगे ना, तो कई बार होता है, कई बार मिलेगा, लेकिन कई बार नहीं भी मिलता है, ऐसे ही फिर रह जाता है। लेकिन ये तय रहता है कि मार्केट इस वाले प्राइस तक मूव होकर के आती है। ऐसा मानते हैं कि प्राइस इस वाले एरिया तक जिसको किसने अभी तक फिल नहीं किया है, वो यहाँ तक मूव होकर के आएगी।
प्राइस के अंदर हम लोग इस चीज़ को कैसे देखते हैं, इसे याद रखिएगा। देखिए बहुत छोटा सा नियम है लेकिन ये बहुत हेल्प करता है हम लोगों को, है ना, कि प्राइस का एक दिशा से अब अप या फिर डाउन साइड की तरफ मूव करना, ये वाला जो रिट्रेसमेंट है ये बचा हुआ है और प्राइस इस रिट्रेसमेंट तक नहीं आया, नीचे की तरफ चला गया, अब इसको ऊपर की तरफ। अच्छा, यही समझ में आ जाता है कि ये जो मूव है प्राइस का अप साइड की तरफ अपने गैप को फिल करने के लिए जाना, ये बहुत बार मिसकंसेप्शन होता है कि हमारा ये एक अप ट्रेंड हो चुका है वाला, अब ये एक अप ट्रेंड हो, एक्चुअली वो अप ट्रेंड नहीं होता। प्राइस में जैसे ही आप यहाँ से बाई करते हो, ये डायरेक्ट, क्योंकि इसने गैप फिल किया ना, सारे ऑर्डर्स मिल गए, अब ये यहीं से आपका डाउन साइड की तरफ गिर जाता है, नीचे की तरफ। ट्रेडिंग, ट्रेंडिंग और ये इम्बैलेंस एक तरह का जो गैप हमारे बचे रह गए। क्लियर? इतनी सी चीज़ को याद रखना। अब जितने भी एग्जाम्पल है ये सारे हम chart पर शेयर करेंगे, क्योंकि ड्राइंग्स में थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेट होता है मामला। हीरो मोटोकॉर्प है, हटाइए, प्राइस को हमने क्लीन कर दिया है। Nine fifteen, nine fifteen, nine fifteen, market शुरू हुई यहाँ से 9:15 से, इस एक जगह से। यहाँ पर देखिए एक ब्रेकआउट, कितने सारे ब्रेकआउट्स होते हैं दिन भर में, बहुत इत्मीनान से समझना इसे। चार्ट्स को रीड करने में बहुत बड़ा रोल प्ले होता है इससे। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हो गया, चाहे तो बाई और सेल के डिसीजंस हो गए, चाहे तो एक लोअर टाइम फ्रेम के सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस निकालना हो गया। बहुत सारी चीज़ें यहाँ से क्लियर होती हैं। किसी भी कैंडल की इंपॉर्टेंस हो गई, क्या इसे इग्नोर किया जा सकता है या फिर ये किसी तरह का ट्रैप है, ये सारी चीज़ें इसी के ऊपर डिपेंड करती हैं। 9:15 की ये कैंडल बनी, इसके बाद में देखो यहाँ से वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। पढ़ो इसको, ये हो चुका है, हो चुकी है ना मार्केट, अब रीड करो क्या हुआ। अब 9:15 के बाद में 9:20 की कैंडल यहाँ पर ब्रेकआउट, बाद में देखिए सारी नेगेटिव कैंडल्स, सब नेगेटिव कैंडल्स। इसके बाद में वॉल्यूम्स लगातार गिरते चले जा रहे हैं और फिर से यहाँ पर देखिए एक ग्रीन कलर की वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ। अगेन देखिए वॉल्यूम्स हमारी नीचे की तरफ गिरी। अब यहाँ पर देखिए दस बजकर बीस मिनट पर एक सेल साइड की वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ, नेगेटिव वॉल्यूम्स, वापस से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ, फिर से एक सेल साइड की वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ। सिर्फ इतने भर को समझिए, अभी आगे का छोड़ दीजिए। इसका मतलब क्या हुआ, प्राइस पर आओ, सपोर्ट बना 915 का लो, हमने लो मार्क कर लिया और ये बन गया एक सपोर्ट। अब हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पर जहां जहां भी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं, ये वाला एरिया हो गया या फिर ये वाला पॉइंट हो गया, हम इसको भी मार्क कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पर ये कैसे समझेंगे कि हमें इसको मार्क करना है या इसे मार्क करना है, अभी इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। इसके बाद में देखिए क्या हुआ कि प्राइस हमारा सीधे डाउन साइड की तरफ आ गया। ये हुआ ना एक तरह का ये वॉल्यूम ब्रेकआउट, इस जगह पे रेंज के अंदर हमारे वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए।
लोस एंड यहाँ पर देखिए दस बजकर तीस मिनट पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। वापस से देखिए प्राइस हमने, हमारे प्राइस ने क्या किया है कि ये जो स्विंग बना था, जो भी हमने ड्रॉ करके आपको दिखाया था, लो हाई लो हाई, ये लो, यहाँ पर प्राइस ने अभी तक हमारी इस रेंज को फिल नहीं किया। आपको पता है ये रेंजेस फिल ज़रूर होती हैं, भले आज हो या कल हो। जाने दो इसे नीचे की तरफ, जाने दो इसे। ये देखिए प्राइस का उस जगह तक, उस एरिया तक जाना ही है, तय बात है। ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट, ये समझ लीजिए एक तरह से आ, इसे कह सकते हैं कि किसी दूसरे chart पर हम लोग देखते हैं, सिर्फ वॉल्यूम्स को देखिएगा, सिग्निफिकेशन समझना। एक दो तीन चार, ये देखिए नौ पैंतीस की कैंडल आई, नौ चालीस की कैंडल आई, नौ पैंतालीस, नौ पचास की कैंडल। ये जो भी स्विंग क्रिएट होगा ना यहाँ पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्विंग पॉइंट होगा, क्योंकि इस एक जगह पर वॉल्यूम्स के हो रहे हैं ब्रेकआउट। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होने की वजह से इस जगह पर बहुत सारे प्रेशर्स क्रिएट होते हैं। आप मार्क कर लो जिस भी कैंडल की वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ है, हमने इन दो का बताया था ना, एक और दो, अब दोनों में से कौन होगा? अभी इस हीरो मोटोकॉर्प को जब हम आगे की तरफ देख रहे थे तब हमने बताया था ना आपसे कि दोनों में से कौन सी कैंडल को हम लोग मार्क करेंगे। देखिए एक आवरली बेसिस पर हमें क्या पता है कि एक ऐसी रेंजेस होती है इस वाले प्राइस एक्शन में, एक ऐसी रेंज, ये सभी लोग देखिएगा, एक रेंज हमें ड्रॉ कर लेनी है एंड ड्राइंग के बाद में प्राइस हमारा एक जगह पर आकर के सस्टेन हो, रुके। ये वाले मूव्स, ये जो मूव्स होते हैं ना कि प्राइस में एक हम अपनी इमेजिनरी लाइन क्रिएट करते हैं मन ही मन में कि एक ऐसी लाइन जहां पर प्राइस हमारा रुके आकर के, या तो रेजिस्टेंस या सपोर्ट ले, लेकिन उस जगह पर बहुत अच्छा रेजिस्टेंस या सपोर्ट होना चाहिए हमारा। ये चीज़ हम इसलिए आपको बता रहे हैं क्योंकि अब हमें ये तो पता है कि इन दोनों में से कोई ना कोई वॉल्यूम तो होगी इंपॉर्टेंट, लेकिन इन दोनों में से वो वॉल्यूम्स इंपॉर्टेंट होंगी जिसके प्राइस के लो या फिर हाई पर इस तरह के सपोर्ट्स या फिर रेजिस्टेंस हमें दिखाई पड़ेंगे। समझ रहे हैं ना, ये फिल्टर हो गया, ये फिल्टर हो गया एक तरह से। अभी तक हम लोग कहाँ पर पहुंचे कि ये सिग्निफिकेंट वॉल्यूम है, हम यहाँ तक आए। अच्छा, इन दोनों को फिल्टर हमने किया, तब समझ में आया कि यहाँ पर रेजिस्टेंस फॉर्म हो सकता है लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। अब आप आ जाओ chart पर, देखो कि इन दोनों में से किस कैंडल ने हाइज क्रिएट किए हैं। ये वॉल्यूम्स ब्रेकआउट हुए। अब देखिए यहीं से रुक गई मार्केट। अभी हम लोग पढ़ रहे थे ना इसे, ये है मेरा ट्रेडिंग जोन, ये है ट्रेडिंग जोन। हमने प्राइस एंड वॉल्यूम के कॉम्बिनेशन के साथ में एक ट्रेडिंग जोन अपना आइडेंटिफाई किया। इस आइडेंटिफिकेशन के नतीजे में या फिर इस आइडेंटिफिकेशन में एज अ रिजल्ट हमें ये समझ में आया कि ये हमें मिला एक रेजिस्टेंस पॉइंट। अभी हम लोग वॉल्यूम्स को ना देखें, सिर्फ हम प्राइस को देखें, तो इसमें बहुत बार ऐसा होता है कि आपको फेक सिग्नल्स मिलते हैं। कई बार ऐसा होगा ये इतने स्ट्रांग नहीं रहेंगे, वीक रहेंगे। लेकिन वॉल्यूम से समझ में आ जाता है कि प्राइस एंड वॉल्यूम दोनों के माध्यम से दोनों चीज़ें भी स्ट्रांग धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ेंगे। ये एक रेंज आ गई, यहाँ पर देखो इसने ब्रेकआउट किया, हमारे लेवल का ब्रेकआउट किया, इस कैंडल ने किया ब्रेकआउट। आप इसका हाई मार्क कर लो, ये नया स्विंग बन रहा है, ये वाला पॉइंट हमारा नया स्विंग पॉइंट बन रहा है, यानी कि इस एक जगह पर भी हमारा एक जोन बन गया, ये वाला। और फिर से देखो यहाँ पर ब्रेकआउट हो गए, हुए ना। इस ब्रेकआउट से हमें क्या समझ में आया, जैसे कि इस कैंडल के हाई पर हमें एक रेजिस्टेंस मिला था, इसके बाद में मार्केट हमारी ट्रेडिंग हो गई थी, एक ट्रेडिंग जोन में चली गई थी। यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद में मार्केट यहाँ पर एक ट्रेडिंग जोन में चली गई। अब यहाँ पर विद वॉल्यूम ब्रेकआउट हुआ, प्राइस हमारी एक ट्रेडिंग जोन में है ना, प्रीवियस ट्रेडिंग जोन्स के अंदर। अब क्या हो सकता है, नेक्स्ट पॉसिबिलिटी क्या बन रही है? नेक्स्ट पॉसिबिलिटी के अकॉर्डिंग, क्योंकि एक और दो ये मेरे सिग्निफिकेंट पॉइंट्स थे, अब नया जो हमारा कैंडिडेट है, सबसे स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है, विच इज दिस, दस बजकर पचास मिनट की कैंडल विद वॉल्यूम ब्रेकआउट करना पड़ेगा। एक जोन के अंदर रुकी है मार्केट, इसी एक कैंडल के हाई पर, है ना, resistance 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 resistance, और फिर कौन से कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, इस वाली कैंडल ने। ब्रेकआउट के बाद में सीधे ऊपर की तरफ चली गई, हुआ ना, सीधे मार्केट ने यहाँ पर क्या लिया, एक रेजिस्टेंस लिया, एंड इस रेजिस्टेंस के बाद में डायरेक्ट ये अपसाइड की तरफ चली गई, ऊपर की तरफ मार्केट हमारी होगी क्लोज, खत्म। अच्छा, इस कहानी से हमें समझ में क्या आया, ये जो मार्केट हो गई है, हो बंद हुई मार्केट के ऊपर हम लोग लाइंस वगैरह ड्रॉ कर रहे हैं और तमाम तमाम तरह की रीडिंग्स, इससे हमें समझ में क्या आया, इससे हमें एक चीज़ समझ में आई, ये चीज़ें लाइव मार्केट में बहुत अच्छी तरह से आपकी रीडिंग्स को इम्प्रूव करेंगी। किस तरह से इम्प्रूव करेंगी, एक स्विंग लगा, अब ये स्विंग हमारा विद वॉल्यूम ब्रेकआउट हुआ है, तो इसका मतलब कि अब ये स्विंग हमारा एक इंपॉर्टेंट स्विंग पॉइंट हो जाएगा। अगर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, ये स्ट्रॉन्ग स्विंग पॉइंट पॉइंट है, तो प्राइस जैसे जैसे इस रेंज के पास में जाएगा ना, यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट समझ में आएंगे। एक क्लोजिंग ये समझ में आ जाता है कि प्रीवियस जो सपोर्ट है हमारे, प्रीवियस जो हमारा रेजिस्टेंस है, वो एक तरह से सपोर्ट में वर्क करेगा, सपोर्ट की तरह काम करेगा। और अब जब मार्केट को अप साइड की तरफ जाना है तो उसे हमारे इस रेजिस्टेंस के ऊपर एक क्लोजिंग करनी होगी। अगर क्लोजिंग नहीं की तो फिर मार्केट अप साइड की तरफ हम सोच ही नहीं सकते। इसको ब्रेक किए बगैर मार्केट अप साइड की तरफ जाएगी कैसे? अब आता है पेशेंस, अब आता है वेट, है ही आपके अंदर वेट करना है, पेशेंस के साथ बैठो। मतलब क्या है इसका? यही इसका मतलब है कि एक इस लेवल्स के फॉर्म लेवल्स के फॉर्म हो जाने के बाद अपने एरिया के ब्रेकआउट का वेट, और कोई इसके लिए मुहूर्त नहीं निकलता। वेट करना है, वेट इसीलिए करना है अपने लेवल्स के ब्रेकआउट का वेट। ये रेजिस्टेंस पॉइंट हमें ये समझ में आ जाता है, ये रेजिस्टेंस पॉइंट हमें ये समझ में आ जाता है। जब तक ब्रेकआउट ना हो इनसाइड ट्रेड मारते रहो, ब्रेकआउट हो जाए ब्रेकआउट ट्रेड मार दो। ब्रेकआउट जब तक ना हो तो इनसाइड ट्रेड्स मारते रहो, जैसे ब्रेकआउट हो जाए ब्रेकआउट के ट्रेड मार दो, स्विंग हाई के ऊपर अपने स्टॉप लॉसेस लगा दो, मज़ा आ जाएगा काम करके। और आगे की तरफ अभी के रनिंग chart कौन सा चला है, रनिंग chart लेते हैं हम लोग। O P U S T T है, ओ पी के अंदर ये है मेरी रेंज, ये रेंज बनी, इसने एक सपोर्ट क्रिएट कर दिया, ये सपोर्ट है, नीचे की तरफ गई मार्केट फिर नीचे चली जाएगी। ओके, प्राइस अगर एक सपोर्ट पर है तो मतलब अप साइड से डाउन साइड की तरफ ये अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करते हुए आ रही होगी, है ना, किसी भी एक स्विंग को ब्रेक करके आ रही होगी ना। अब यहाँ पर मान लीजिए कि जैसे यहाँ पर एक ये हमने सपोर्ट ड्रॉ कर दिया है, तो इसके ऊपर का सपोर्ट कौन सा होगा, क्या हम इसे सपोर्ट मान सकते हैं? ये वाला जो स्विंग एरिया है, इसके ऊपर से जब मार्केट डाउन साइड की तरफ आई है तो क्या हम लोग इस एक एरिया को सपोर्ट मान सकते हैं? मार्केट चल चुकी है, ये याद रखिएगा। क्या यहाँ पर हम लोग सपोर्ट ड्रॉ कर सकते हैं? ये है ना, वॉल्यूम्स को ऑफ कर दो आप। जैसे अब अब देखिए ये हुआ ना ट्रेडिंग जोन, ये ट्रेंडिंग जोन। प्राइजेस के ब्रेकआउट आप देखोगे कि यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नेसेसरी है, होने हैं। अगर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं है तो बहुत हद तक चांस है कि प्राइस आपका रिवर्स हो सकता है, हो सकता है, हो जाएगा, ऐसा श्योर नहीं है, हो सकता है, चांसेस बहुत रहते हैं। वॉल्यूम्स को ऑन कर दो, जैसे जैसे ब्रेकआउट हुए ना आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिख जाएंगे। हम फिर से कह रहे हैं मार्केट चल चुकी है, ये सब मार्केट चल जाने के बाद की एनालिसिस है अपनी, लेकिन अभी देखो इसी चल चुकी मार्केट के ऊपर एनालिसिस करके अब क्या होने वाला है वो कैसे समझ में आता है। लो यहाँ पर देखो ब्रेकआउट हुए, ब्रेकआउट हुआ, इसी चीज़ में बहुत सारी चीज़ आपको समझ में आएंगी। ये हुआ, इस कैंडल ने किया ब्रेकआउट, यहाँ पर लो ब्रेकआउट हो गया। यहाँ पर देखो इस कैंडल ने किया ब्रेकआउट, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट ले लो, फिर ऊपर नहीं गई मार्केट। अब ये बन जाता है आपका सपोर्ट, ये बना एक support area. Breakout, breakout candle कौन सी है? ये वाली, इसी ने तो ब्रेकआउट किया था। ट्रिक बताए ना, जो कैंडल हमारी ब्रेकआउट करती है, जो भी कैंडल ब्रेकआउट करेगी, इसके अंदर की वॉल्यूम है 288K। अगर ब्रेकआउट मार्केट कर रही है, अगर ब्रेकआउट कर रही है और सिंपली वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट है, मतलब अपनी प्रीवियस कैंडल से ज़्यादा की वॉल्यूम के ब्रेकआउट है तो ठीक है, ब्रेकआउट तो वो भी है, लेकिन अपनी लास्ट ब्रेकआउट की हुई कैंडल से ज़्यादा अब जब मार्केट ब्रेकआउट करेगी, अगर इस वाली कैंडल से ज़्यादा की वॉल्यूम्स आ गई, आप समझ लेना मार्केट में बहुत ज़्यादा चांसेस वो सस्टेन हो जाएगी, रिवर्सल के चांसेस कम रहेंगे। रीडिंग्स, रीडिंग मजबूत हो जाएगी आपकी। ऐसा नहीं है कि दो और तीन chart में कर लो तो सब समझ में आ जाए, अरे वाह क्या बात है, ऐसा नहीं होगा।
सैकड़ों चार्ट्स के ऊपर घंटों प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। पाँच मिनट में ट्रेडिंग नहीं होती, एक एक मिनट के चार्ट के ऊपर ट्रेडिंग नहीं होती। अभी ओपीयूएसडीटी ने रिवर्सल के साइन दिए हैं, आप बता सकते हो ये रिवर्सल्स के साइन क्या है, कैसे रिवर्सल के साइन? आप देख लेना, मार्केट रिवर्स होकर के अब तक जाएगी यहाँ तक। और ऐसा नहीं कि छोटी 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 कैंडल बना के, हो सकता है बड़ी बड़ी कैंडल बना करके अपसाइड की तरफ चली जाए। क्यों? इसने यहाँ पर अपने फुटप्रिंट्स छोड़े हैं। देखो यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, इस एक जगह पर इसने प्रॉपर रिट्रेसमेंट किया ही नहीं, सीधे नीचे गिर गई। यहाँ पर देखो रिट्रेसमेंट हुए हैं, यहाँ पर रिट्रेसमेंट हुए हैं। अगर रिट्रेसमेंट कंपलसरी है तो यहाँ पर क्यों नहीं हुए? अच्छा, ये भी प्रोबेबिलिटी का गेम होता है, ऐसा हम नहीं बोल सकते कि हंड्रेड परसेंट ऐसा ही होगा, है ना, लेकिन पॉसिबिलिटीज़ तो हैं, क्योंकि मार्केट नेचर के अकॉर्डिंग जो ज़्यादातर चीज़ें होती हैं, मार्केट अपने आप को रिवर्स तो करता ही है, तो ज़्यादा चांसेस क्या है रिवर्स होने के ना। अगर हम ये देख पा रहे हैं, अच्छा ये देखो, ये सारी चीज़ें रीडिंग से रिलेटेड हैं, हम लोग रीड कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? ताकि ट्रेड लेते समय कॉन्फिडेंट रहें, सही ट्रेड ले पाएं। अब अगर मार्केट हमारी अपसाइड की तरफ रिवर्स हो सकती है तो हम शॉर्ट सेलिंग का अगर हमें मौका मिल रहा तो ठीक हम करेंगे, लेकिन मन ही मन में ये रहेगा तो कि प्राइस हमारा रिवर्स हो सकता है, चांसेस तो है ना रिवर्स होने के। जैसे ही हमें लोअर टाइम फ्रेम पर रिवर्सल के सिम्टम्स दिखाई पड़ते हैं, लो लोज दिखाई पड़ते हैं, हम सचेत हो जाते हैं। और अगर ये हरकतें अपसाइड की तरफ में नहीं दिखती हैं तो सेल साइड की तरफ हो चाहे तो बाई साइड की तरफ हो, ये हमें समझ में आता है कि अभी हम लोग स्ट्रांगली बैठ सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप हम लोग यूपी यूएसडीटी के अंदर क्या करेंगे? अगर हम लोग अप साइड से ट्रेड करते हुए आ रहे हैं तो अपनी क्वांटिटीज को होल्ड करेंगे, नहीं तो फिर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट का वेट करेंगे। जैसे प्राइस नीचे की तरफ टूटा ना, अचानक से दो तीन कैंडल रेड बनेगी और फिर से मार्केट एक ट्रेडिंग जोन में चला जाएगा। आराम, ये सारी चीज़ें हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर कर रहे हैं। कोई भी स्टॉक उठा लो, अडानी है, अडानी उडानी भी तो देखो, हमें तो मार्केट देख करके इस वक्त अजीब सा लग रहा है। ऐसा होना तो नहीं चाहिए, लेकिन जब इतना सोचते हैं मार्केट को लेकर के तो सौ में से एक बार ख्याल ये भी आ जाता है कि ऐसा ना हो कि कहीं मार्केट क्रैश हो जाए। असल में इस वक्त की जो पूरी मार्केट, ये हमारा अपना पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है, पर्सनल हमारा हमारे थॉट्स हैं कि मार्केट जो अभी पूरी तरह से टिकी हुई है, ये एक भरोसे पर टिकी हुई है। भरोसा किसका? गवर्नमेंट के ऊपर पब्लिक का भरोसा, वरना इंडिया के ऊपर बहुत कर्जा है अभी। और जीडीपी वगैरह हो गया, ये जो भी हो गया, तो मार्केट सेंटिमेंट्स हाई पर तो हैं, लेकिन हमें अभी हमने कहा ना कि सौ में से एक बार ख्याल ऐसा भी आता है कि जो भी सेंटिमेंट्स है ये हमें कुछ कुछ बबल्स टाइप के लगते हैं। अभी की जो कंडीशन है वो एसबीआई के बॉन्ड्स को लेकर के जो हुआ है मार्केट में, हमें समझ में ऐसा लग रहा है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से बोला है कि हमें चाहिए तो चाहिए, तो एसबीआई तो निकाल करके देगी ही, उनको तो देना ही है, लास्ट ऑप्शन उनके पास यही है। अगर ऐसा करती है तो वो जो बिलीव की बात हमने की ना, भरोसा, मे भी हो सकता है कुछ परसेंट ही सही, लेकिन पब्लिक का भरोसा टूटे। और ये पूरी मार्केट अभी भरोसे पर चल रही है। हम लोग जब अपने टेक्निकल एनालिसिस करते हैं तो ये सोच करके करते हैं कि फंडामेंटल इसके स्ट्रांग होंगे, लेकिन सारी टेक्निकल एनालिसिस रखी रह जाती है अगर फंडामेंटल सही नहीं हुए। फंडामेंटल्स अगर झूठे हमें बताए जाते तो हम तो ये मान के चलते हैं ना कि फंडामेंटल्स स्ट्रांग है, वहाँ पर हमारे टेक्निकल्स काम आ जाएंगे। लेकिन हम चाहे जितना भी ओपन हाई कर ले, चाहे जितना भी ऑर्डर ब्लॉक्स लगा ले, चाहे जो भी ट्रेडिंग और ट्रेंडिंग और ये वो फलाना ढिमकाना कर लें, लेकिन अगर फंडामेंटल्स ही सही नहीं है तो हो सकता है सारे एनालिसिस करने के बाद में हम लोग रॉन्ग प्रूफ हो जाएं। हालांकि इसके चांसेस नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ब-, ब-, एंड ऐसा सोचना भी नहीं चाहिए कि मार्केट में कोई क्रैश व्रैश हो जाएगा, लेकिन बहुत लोगों का पैसा पड़ा हुआ है। कोई भी आप स्टॉक उठाओ, जैसे आरती इंडस्ट्रीज हो गया, यहाँ पर देखो स्विंग लगे हैं, स्विंग लगे ना, आगे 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 चल के यहाँ पर कहीं इसने क्लोजिंग की, क्लोजिंग के बाद में सीधे अपसाइड की तरफ। अच्छा यहाँ पर देखो दो चीज़ें ऐसी हैं कि जो नहीं हुई, वो क्या, एक तो वॉल्यूम के ब्रेकआउट नहीं हुए, इधर लो वॉल्यूम के साथ में प्राइस ने अपसाइड की तरफ अपनी क्लोजिंग दिखाई, लेकिन बड़ी बात क्या है कि प्राइस सस्टेन कर लेगी अपने आप को, तो वॉल्यूम के साथ में क्लोजिंग नहीं हो पाई। लेकिन अब जिस कैंडल ने अपसाइड की तरफ यहाँ पर क्लोजिंग की थी, अगर हम इसको मार्क कर लेते तो समझ में आता है कि इस कैंडल के हाई तक मार्केट ने अपने आप को सस्टेन किया है और यहाँ पर इसने वॉल्यूम के ब्रेकआउट भी किए हैं। अब स्विंग्स को आप मार्क कर लो, वरना जिस मेथड से अभी हम कर रहे हैं तो high to high low to low closing हो गया। अब हमें सिंपली क्या करना है, स्विंग्स को जस्ट मार्क करना है। जिस भी कैंडल में वॉल्यूम्स आ रही हैं, ये हो गया, हमने इसको मार्क कर लिया। अब इसके बाद में यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं इस एक जगह पर, यहाँ पर हुए ना, मार्क करो आप अप साइड की तरफ। अब प्राइस को अप साइड की तरफ अगर सस्टेन करना है तो उसे वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखाने होंगे। ये याद रखना, छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन रीडिंग्स के टाइम में बहुत इंपैक्ट डालती हैं चार्ट्स के ऊपर। इस कैंडल को हमने मार्क कर लिया, अब यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हमें चाहिए। यहाँ पर देखिए कहाँ मिल रहे हैं, ये वाले वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, मार्क करो आप। फिर से हमें वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट चाहिए, यहाँ पर दिख रहे हैं, मार्क कर लो। प्राइस अप साइड की तरफ है, हमें चाहिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखे। ये सब हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं, सारे के सारे पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं डेली टाइम फ्रेम के। अब ये वाली कैंडल है अप साइड की तरफ, हमें वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट चाहिए, ये हुए, मार्क करो। यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आ रहा है लेकिन देखो वॉल्यूम्स नहीं है। एक गैप डाउन, गैप डाउन के बाद में प्राइस ने हमारी रेंज के बाहर ही अपनी क्लोजिंग दिखाई। इस तरह से प्राइस अपने आप को अप साइड की तरफ सस्टेन करता चला जाता है। वॉल्यूम्स के साथ में जब हमारी रेंजेस के ब्रेकआउट होते हैं तो उससे हमें दिखाई पड़ता है एक सस्टेनेबिलिटी, प्राइस सस्टेन होते हुए दिखाई पड़ती है। ये है एक स्विंग लगा, मार्क कर लो। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, लगातार वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, यहाँ पर, यहाँ पर, ये वाला एरिया स्विंग्स मार्क कर लो।
यहाँ पर है ना वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, ये वाले कर लो, आप मार्क करते चले जाओ। यहाँ पर जैसे जैसे हम लोग चार्ट्स अपने मार्क करते जाएंगे हमें हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस मिलते चले जाएंगे। यहाँ पर देखो जैसे वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, अपना लो मार्क कर लो आप। नीचे की तरफ जाना है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखाने होंगे। अगर लो वॉल्यूम्स के साथ में डाउन साइड की तरफ आने की कोशिश करता है, मतलब कि एक ट्रैप है, आपका ये जो सपोर्ट है ना, ये सपोर्ट बहुत अच्छा सपोर्ट होगा। जब तक प्राइस हाई वॉल्यूम के साथ लो के नीचे ब्रेकआउट नहीं कर देगा, इस कैंडल का लो आपके लिए एक सपोर्ट बनेगा। तो प्राइस जैसे ही अप साइड की तरफ ब्रेक इन साइड दिखाता है तो हम लोग बाई साइड की तरफ ट्रेड्स करते हैं, और डाउन साइड की तरफ अगर विद वॉल्यूम ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर हम लोग शॉर्ट साइड की तरफ ट्रेड मार देते हैं। अभी इतनी सारी चीज़ें हो गई। कुछ स्टॉक्स को हम उठाएंगे, कुछ स्टॉक्स को, और देखेंगे कि कल के उसके मूव्स क्या हो सकते हैं अपनी रीडिंग्स के अकॉर्डिंग। तो अमन ट्रेड किए थे इस वीक आपने?
हाँ सर। गुड इवनिंग sir.
Good evening.
हाँ सर, किया था मैंने।
ठीक है, किसी एक स्टॉक का नाम लीजिए जो आपने इस वीक ट्रेड किया था, उसका नाम बताइए, एक stock.
हाँ सर, ये H D F C bank का।
H D F C bank. Jiten ji आज डिस्कशन नहीं है अपना, तो अगर हमें डिस्कशन हम लोग फिलहाल तो नहीं करेंगे। इसको आपने फ्राइडे को ट्रेड किया था क्या?
नहीं सर, वो जी सर, ग्यारह तारीख को सर किया था सर, मंडे को।
ठीक ठीक। मदर कैंडल वॉल्यूम्स वाले, ये साइड भी है, ये थोड़ा बहुत सा है, कुछ एक ट्रेंडिंग जैसा स्टॉक हो। कोई और स्टॉक बताइए इसमें चाहिए कि छोटी छोटी कैंडल ज़्यादा बन रही है, बड़ी कैंडल कम है।
सर सर बालकृष्ण भी दे सकते हैं सर।
हाँ, आप बताइए कल के दिन इसमें क्या हो सकता है?
ऐसे तो डिक्रीजिंग लूज के हिसाब से देखा जाए तो सर।
ओ तो अब हम बालकृष्णा के बाद का कोई स्टॉक उठाते हैं। बैंक निफ्टी तो करना नहीं, बीपीसीएल लेते हैं।
अच्छा।
चलिए बीपीसीएल में बताइए कल क्या हो सकता है, एक अच्छी सी रीडिंग करिए।
ठीक है। अभी तो ऐसे सर डाउन ही साइड लग रहा है सर फिलहाल तो। सर अपने क्योंकि सर एक तरह से लग रहा है कि रिटेस्ट करने अपने लेवल पे आया हुआ है सर.
क्यों, क्या रीज़न है? लग रहा है नहीं, लॉजिक बताइए पूरी तरह से और मार्किंग करिए कहाँ पर हम कितने, किस पॉइंट पर या कौन सी कैंडल को मार्क करें।
सर ट्वेंटी नाइन फरवरी की लो।
ट्वेंटी नाइन्थ,
फेब की लो सर, अभी जिसने अभी जहाँ कर सर है सर अभी। हाँ सर।
ठीक है, मार्क कर लिया, ओके। तो क्योंकि इन्होंने सपोर्ट ब्रेक किया।
सर मदर कैंडल फॉर्म किया है सर।
अच्छा अच्छा, ये वाली बस,
सर वही सर, हमको वही लग रहा है कि हाँ।
ठीक है, मतलब कि एक सपोर्ट बना है यहाँ पर, दूसरा यहाँ पर एक मदर कैंडल है, तीसरा डाउन साइड की तरफ क्लोज कर दिया है।
हाँ सर।
तो रिट्रेसमेंट के साथ में प्राइस आपको 594.45 से जाकर के एक शॉर्ट सेल का मौका देगा।
हाँ। हाँ सर।
सिंपल ना?
Yes sir.
मेरे अकॉर्डिंग देखिए क्या हो सकता है। अब अगर हम लोग कोई भी चार्ट रीड कर रहे हैं तो उसमें सबसे बेसिक पॉइंट्स क्या होंगे? हमें अपने पास का, सबसे पास का पॉइंट ऑफ एक्शन निकालना है। वो पॉइंट ऑफ एक्शन कैसा होगा? कोई भी पॉइंट ऑफ एक्शन का मेथड जो कि हम आपको बताएंगे वो होने कैसे चाहिए? प्राइस के मूव्स है ना यूनिवर्सल, हमें क्या इस तरह के मूव्स किसी भी पॉइंट पर मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं?
अगर हमें बीपीएसएल बीपीसीएल को ट्रेड करना है। सबसे पहला नियम ये होगा।
ओके।
दूसरा, हम कभी भी रनिंग मार्केट या रनिंग प्राइस जो चल रहा है यहाँ पर, उसके पास में अपने आप में ये नहीं सोचेंगे कि हमें जो भी रीडिंग्स करनी है इस लेवल के पास से ही करनी है, क्योंकि सबसे पहले आप कोई भी chart रीड करो, अ, अमन, कोई भी chart आप रीड करो, लेकिन मन में ये रहता है ना कि जहाँ पर उस वक्त की स्टॉक वैल्यू है हम उसके पास में ही अपना कोई लेवल ड्रॉ करते हैं।
हम्म, बिल्कुल सर।
ये साइकोलॉजिकल चीज़ होती है, तो उसको हम तुरंत इग्नोर कर देते हैं। हो सके तो हाइड कर दो, उस कैंडल को हटा ही दो। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, जैसे एक एरिया हम कहें आपसे मार्क करने के लिए, ये वाली कैंडल डिक्रीजिंग बने ना, ये फॉलिंग पैटर्न बना हुआ है, सिर्फ फॉलिंग पैटर्न इसी वजह से हमने मार्क नहीं किया है। यहाँ पर देखो एक स्विंग लगा, हाई से ये स्विंग लगा। अच्छा, ये वाली जो कैंडल होती है, जो कैंडल हमारा स्विंग लगाती है, स्विंग लगाई हुई कैंडल का high and low both are important, दोनों ही इंपॉर्टेंट होंगे। जिस तरह से स्विंग लो की कैंडल इंपॉर्टेंट है, वैसे ही हमारी स्विंग हाई की कैंडल भी इंपॉर्टेंट होगी। अब हमें ये देखना है कि क्या प्राइस हमारे हमारे स्विंग रेंज के अंदर एंटर कर रहा है या फिर यहाँ से बाहर निकलने की ट्राई कर रहा है। मूव्स देखो, यहाँ पर प्राइस कैसे कैसे मूव कर रहा है। यहाँ पर प्राइस ने एक मूव दिखाया है डाउन साइड की तरफ, ये वाला जो हमारा स्विंग एरिया है। जैसे ही प्राइस, क्योंकि इसने एक रेंज को तो ब्रेक किया, हमारी स्विंग वाली कैंडल की रेंज के अंदर तो आया ही है, यहाँ पर, यहाँ से बाहर जाने का भी इसने ट्राई किया, लेकिन यहाँ से इसको मिल गया एक अप साइड का रिवर्सल, पिन बार मिली नहीं, हाई साइड के ऊपर चला गया। अच्छा, वॉल्यूम्स तो ज़्यादा आई हैं, अगर वॉल्यूम इतनी ज़्यादा आई है तो इसे अपने स्विंग्स को ब्रेक कर देना चाहिए था ना, इसने ब्रेक किया क्यों नहीं? तो प्राइस अभी कहाँ है, हमारी इस वाली कैंडल की रेंज के अंदर रुका हुआ है। और एक तरह से देखो तो यहाँ पर प्रेशर्स भी क्रिएट हो रहे हैं, वॉल्यूम्स क्योंकि ब्रेकआउट हो गए हैं ना।
नमस्ते सर।
नमस्कार नमस्कार नीतीश साहब, बोलिए।
एक्चुअली ये अपने ओरिजिन से उठ के आया है ना?
ओरिजिन?
जी, मतलब ये जो प्राइस है, ये जो ड- डिम- अ, मतलब जो इसकी ओरिजिन डिमांड जोन है जो, ये वहां से पिक होकर
हाँ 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 हाँ,
क्या है ना, एक बार थोड़ा सा पीछे करेंगे प्राइस को। जी, ये जो था ये ओरि सॉरी, ये वाली जो कैंडल थी ये इसकी ओरिजिन थी, प्राइस इसकी बॉडी में आया है।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट,
हाँ, मैं एक्चुअली ये कह रहा था, प्राइस को थोड़ा सा पीछे करेंगे सर।
इसके पीछे कोई कैंडल नहीं मिलेगी आपको।
बस बस बस, ये यही इसमें एक्चुअली ये वाला जो कैंडल था ये जो मैंने मार्क किया है, ये एक्चुअली ओरिजिन ओरिजिन था ना सर इसका, मतलब कि बॉडी में मतलब कि प्राइस आया, मतलब इसको टेस्ट दो, दो बार एक बार कर चुका था, मतलब इस वाली कैंडल से इसने wick wick to wick test करके गया।
ओके। हम्म हम्म। हाँ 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 ठीक है। हाँ सही है।
ये वाला ये वाला जो कैंडल था ये इस वाली डिमांड को टेस्ट करके गया।
ठीक है। हम्म हम्म।
बट इस ये जो ओरिजिन जो था इसके जब तक बॉडी में नहीं आया, अभी अपन समझ सकते हैं ना कि यहाँ से प्राइस ऊपर मूव कर सकता है।
एग्जैक्ट।
मतलब मैं इतना नहीं आता मुझे, लेकिन जस्ट एक मतलब मैं अपना क्लैरिफिकेशन।
सही है सही है सही है सही है सही जा रहा हो। आपने जिस कैंडल को मार्क किया है, हमने इस कैंडल को मार्क नहीं किया था, लेकिन जो आप कर रहे हो वो सही है।
जी थैंक यू सर.
हाँ हाँ, इस कैंडल के हाई को भी अगर हम लोग मार्क कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं वहीं पहुंचेंगे इसी के लिए तक, क्योंकि ये स्विंग नहीं है। अगर ये स्विंग होता तो ये और भी अच्छे से वर्क करता। जैसे कि ये स्विंग लगा ना, प्राइस अप से डाउन साइड की तरफ आ गया। अच्छा, इस कैंडल में और इस ग्रीन वाली कैंडल में, इस रेड वाली कैंडल में, इन दोनों में फ़र्क ये है कि ये वाली कैंडल स्विंग क्रिएट नहीं कर रही है, जबकि ये ग्रीन वाली कैंडल और रेड वाली कैंडल ये दोनों ही स्विंग्स क्रिएट कर रही हैं। इस वजह से इन तीनों में जो सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल हो जाती है स्विंग्स क्रिएट करने वाली कैंडल।
सर वेरी सॉरी, आज मैं मिस हो गया हूँ क्लास पाँच, अभी जस्ट दो मिनट पहले ज्वाइन किया, तो रिकॉर्डिंग शेयर कर दीजिएगा। I am very sorry, अब से ध्यान रखूंगा।
ठीक है, रिकॉर्डिंग सबको शेयर कर देंगे। अब देखिए ये रेंजेस बनी अमन।
हाँ सर।
जी हाँ, अब इन रेंजेस के बाद से हमको क्या समझ में आ रहा है कि यहाँ से मिले हैं इसे रिजेक्शन। अगर प्राइस को डाउन साइड की तरफ जाना होता तो प्राइस प्रॉपर हमारे सपोर्ट एरियाज को ऐसे ब्रेक करके और सीधे डाउन साइड की तरफ निकल जाता, क्योंकि इसे अच्छे खासे वॉल्यूम्स के सपोर्ट्स मिल रहे थे यहाँ से। मॉरल ऑफ द स्टोरी कि अभी हमें वेट करना होगा। प्राइस जैसे ही हमारी थर्टीन फरवरी के लो को अप साइड की तरफ क्लोज करके एक रिट्रेसमेंट के साथ में बाइंग नहीं देगा तब तक तो बाइंग नहीं करेंगे। लेकिन कल के चांसेस हमें कम लग रहे हैं शॉर्ट सेल होने के, एक बाई साइड की तरफ की कैंडल ही हम देख रहे हैं। लेकिन इस वक्त के सेंटिमेंट जो मार्केट के अंदर चल रहे हैं बहुत बुरी तरह से नेगेटिव वाले चल रहे हैं। कुछ भी हो सकता है, मार्केट गैप डाउन भी कर सकती है। इस कंडीशन में हमने कहा ना, फंडामेंटल्स का सही होना बड़ा ज़रूरी है। अगर सब कुछ सही रहा तो तो एक्सपेक्टेड है कि एक ग्रीन कैंडल आपको छोटी सी दिखाई पड़ जाए, लेकिन अगर मार्केट ने गैप डाउन दिखा दे और हलचल रही, हो सकता है मंडे को हम ट्रेड ही ना करें। मंडे की मार्केट तो वैसे भी साइडवे रहती है, लेकिन इस वक्त की सिचुएशन में मेरी हिम्मत नहीं है फिलहाल कि हम कोई बड़ा रिस्क ले पाएँ। बाकी हम मंडे को देखेंगे, अगर ट्रेडेबल मार्केट लगी तो करेंगे। नॉर्मल मार्केट ओपन होती जो कि हम उसी की उम्मीद करेंगे। तो उस कंडीशन में हमें फिर एक ग्रीन कैंडल यहाँ से देखने को मिल रही है। बाई साइड की तरफ हम जाएंगे, 596.55 के ऊपर जैसे मार्केट जाएगी एक बाई साइड का हमारा व्यू रहेगा। हम लोग इस लाइन के ऊपर और नहीं तो फिर 580.35 इस लाइन के ऊपर बाई सेल नहीं करेंगे। सिर्फ हमारा जो व्यू रहेगा बाई करेगा, हम लोग शॉर्ट सेलिंग नहीं करेंगे। प्राइस जब जब हमारी इस रेड वाली कैंडल के हाई को टच कर रहा है एक मूव मिल रहा है, हाई को टच कर रहा है एक मूव मिल रहा है। यहाँ पर बहुत सारे ऑर्डर्स थे जो कि मे भी हो सकता है फिल हुए हों एंड फिल हो जाने के बाद में फिर से एक अपसाइड का मूव। ये सब कुछ आपका होता है एक सही रीडिंग से। देखने से लग रहा है कि सपोर्ट ब्रेक हुआ है, बट क्योंकि ये स्विंग है, स्विंग के पास में जब मार्केट आती है वॉल्यूम्स ब्रेकआउट होते ही होते हैं। ले लो आप बीपीसीएल को, नहीं करना है शॉर्ट, बाई करेंगे। ग्रीन कलर की कैंडल हमें दिखाई पड़ रही है मंडे को, देख लीजिएगा। यूनिवर्सल ग्रेफाइट, आप यहाँ पर अपना लॉजिकल नेम प्रिंट कर दीजिए, एडिट करके इसे माइक अनम्यूट कर लीजिए अपना।
हेलो।
जी हाँ, जी हाँ।
हाँ सर, मेरा नाम इरफान है।
जी इरफान साहब, हाँ बोलिए।
हाँ सर, मेरा मानना है हो सकता है कि ये इम्बैलेंस हुआ हो इसलिए प्राइस नीचे आया हो और यहाँ से प्राइस बाद में सपोर्ट लेके फिर से अप मूव शुरू कर देवे।
हम्म। हाँ हाँ हाँ। मेरा भी कुछ कुछ यही मानना है।
क्योंकि मेरे हिसाब से ये शायद गैप फिलअप करने आया है। आई थिंक सो, क्योंकि लास्ट कैंडल लास्ट कैंडल काफी बड़ी है, लेकिन
हो सकता है। हाँ हाँ।
कैंडल ऊपर गया है लेकिन प्राइस ऊपर नहीं गया है।
हाँ।
मतलब बायर काफी अ, ज्यादा ऊपर लेके जाने में इंटरेस्ट है।
हम्म।
मीन्स बायर्स काफी ज्यादा हो गए, सेलर्स कम हो गए,
हाँ।
इसलिए प्राइस में मूवमेंट नहीं आई है, सिर्फ वॉल्यूम में मूवमेंट आया है।
हम्म। प्राइस तो जहाँ से ओपन हो गया वहीं पर क्लोज हो गया और वीक वीक सिर्फ दिख रही है हम लोगों को लास्ट में।
हाँ जी,
हम्म। बाई का ही व्यू रहेगा मेरा भी।
एक तरह का स्पिनिंग टॉप बन गया है ना सर।
साजिश। हाँ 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 हाँ। साजिद साहब।
Thank you. Thank you.
या hello, good evening sir.
Good evening.
Sir, ये जो लास्ट की कैंडल हम बात कर रहे हैं उस ये डेली chart के ऊपर है। क्या हम इसको फाइव मिनट्स या फिफ्टीन मिनट्स के ऊपर जाके इसके वॉल्यूम्स चेक करके पता कर सकते हैं, कुछ फाइंड आउट कर सकते हैं?
हाँ डेली। फाइनल क्या करना है इसमें?
नहीं नहीं, फा- जो कि कल की मार्केट कैसी होगी या कहीं हम लेवल ड्रॉ करके उसके ऊपर भी हम ट्रेड कर सकते हैं?
कल की मार्केट हम बता तो दे रहे हैं आपको कैसी है, एक छोटी सी ग्रीन कैंडल दिखाई पड़ेगी।
अच्छा अच्छा, नहीं तो यहाँ पे कुछ लेवल्स हम निकाल सकते हैं या वो डेली पे ही?
नहीं, यहाँ कोई लेवल्स नहीं निकालने हैं, वही डेली टाइम फ्रेम के लेवल्स रहेंगे।
ओके। अच्छा, उसी पे काम करना है बस।
हाँ।
ठीक है ठीक है। नहीं मैं समझ रहा था कि अगर, हाँ नहीं यही सोच रहा था कि यहाँ पे जैसे आपने वो जोन बताया था अभी, ट्रेंडिंग एंड ट्रेडिंग जोन, तो यहाँ पे कोई जोन निकाल के उसके ऊपर भी हम काम कर सकते हैं या डेली फ्रेम के लेवल के ऊपर ही काम करना है बस?
लोअर टाइम फ्रेम पर, हाँ हाँ, बोलिए बोलिए। हम्म हम्म वो तो करेंगे ही, लोअर टाइम फ्रेम पर जब रीडिंग करनी हो तो वैसे ही करेंगे। अभी के लिए हमने बीपीसीएल में लोअर टाइम फ्रेम पर कोई एनालिसिस की ही नहीं।
ओके ओके
अभी तो हम सिर्फ ये देख रहे थे कि मंडे को हम इसमें करेंगे क्या, बाई करेंगे सेल करेंगे, सिर्फ ये चीज़ें देख रहे थे।
ओ अच्छा अच्छा ओके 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 ठीक है ठीक है।
हाँ। वैसे देख रहे हो बीपीसीएल के अंदर जो मंडे की मार्केट में दिख रही है साइडवे मार्केट है, ग्रीन कलर की छोटी सी कैंडल में दिखाई पड़ रही है इसके अंदर।
ओके ओके ठीक है।
हाँ, जब तक लो और जब तक हाई नहीं टूट जाएगा इसका, वो साइडवे ही रहेगी, आप देख लेना।
ओके
ना तो कोई हम बहुत बड़ा बाई का इसके अंदर कैंडल देख रहे हैं, ना तो रेड कलर की कैंडल देख रहे हैं, कोई बहुत बड़ी कैंडल नहीं।
ओके ओके
हम्म। इस रीडिंग से ये सब मतलब ये फैसिलिटी मिल जाती है कि हमें जाना किस साइड में, बाई करना सेल करना, करना क्या है,
ओके ओके ठीक है ठीक है
बस उससे कंफ्यूजन नहीं रहती बस।
ठीक है ठीक
साजी सब समझ में आ रहा है ना?
ये ये अभी थोड़ा क्लैरिटी हो रही है सर।
हाँ।
<laughs> लेकिन अ, मेरा एक प्रॉब्लम ये है कि सर ओवर ट्रेडिंग कभी कभी रनिंग मार्केट में ना ब्रेन जो है हमारा एनालाइज करना थोड़ा कम कर रहा है एक्चुअली।
हम्म हम्म
जैसे ग्रीन कार्ड दिखती है या कोई लेवल पे इवन मार्केट आगे रुकी भी नहीं हो तो फिर भी हम एंट्री बाज़ औक़ात हो जाती है हमारे से, तो वो प्रॉब्लम है।
हम्म हम्म, नहीं नहीं, ये ये सब नहीं करना है।
वो थोड़ा सा वो ओवर ट्रेडिंग का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो वो शायद थोड़ा कंट्रोल करना पड़ेगा।
हाँ,
अब ये अ, ये क्लैरिटी हो जाए तो फिर डेफिनेटली वो हो जाएगा मेरे ख्याल से कंट्रोल।
हम्म, वो कर
तो पॉइंट ऑफ एक्शन ही एक्चुअली पकड़ना है, तो वो डेली से डेली के ऊपर ही मैं अभी कोशिश करूँगा कि काम करूँ कि छोटे टाइम फ्रेम में कभी कभी फेक ब्रेकआउट्स हो रहे हैं एक्चुअली, कुछ हो रहे हैं फिर कभी कुछ नहीं हो रहे हैं, वो प्रॉब्लम हो रही है।
हम्म हम्म हम्म, हम्म, ठीक। यहाँ देखिए क्या हुआ, अभी हम लोग यही बात कर रहे थे ना,
ठीक ये वॉल्यूम ब्रेकर जी।
सपोर्ट चला गया, वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुआ, अभी ये ट्रेंडिंग, अभी नीचे आएँगे।
या चलिए ओके ओके।
हम्म
तो फिर जो वॉल्यूम डेली के ऊपर बढ़ेगा तो फिर वहाँ पे हमको स्टॉप करके फिर again we have to see के भाई कहाँ पे सपोर्ट है उसका और कहाँ पर रेजिस्टेंस है, then you have to work on that.
हम्म Exact हाँ।
अच्छा अच्छा ठीक है।
हम्म, हम्म,
ओके सर, कुछ डाउट हो तो मैं आपको फिर ईमेल में।
हाँ हाँ, Whatsapp कीजिएगा, ईमेल नहीं, Whatsapp कीजिएगा, Whatsapp कीजिएगा।
अच्छा ठीक है, Whatsapp कर दूँगा sir.
हम्म,
Okay sir, thank you so much sir.
Okay Sajid साहब, सतीश साहब माइक म्यूट कीजिए।
हेलो सर।
सतीश जी बोलिए।
हाँ सर वो वन डेली का chart लगा है सर, वो बीपीसीएल का।
बीपीसीएल हम्म हम्म,
हाँ हम्म, सर आपने अ, जो स्विंग को मार्क किया है उधर वॉल्यूम ब्रेक ब्रेकआउट नहीं हुआ ना सर?
यहाँ पर
हाँ जी सर, ब्लैक कैंडल।
नहीं, यहाँ पर वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट नहीं हुआ है।
तो सिर्फ स्विंग के बेसिस पे ही मार्क किया लो को।
हाँ, सिर्फ स्विंग, सिर्फ स्विंग। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट यहाँ पर हुए, ये इस जगह पर स्विंग हाई के पास में लो लगा, लो के बाद में देखो जो हाई लगा यहाँ पर ब्रेकआउट हो गया हमारे। तो जब भी कोई स्विंग हाई टूटता है हाई वॉल्यूम के साथ में, तो स्विंग हाई से लगने पहले जो लो होता है वो कंफर्म स्विंग लो होता
सॉरी सॉरी
है। कोई भी स्विंग हाई हमारा ब्रेक होता है, देखो इसको ऐसे समझो, जैसे कि ये लो, ये, ये वाला जो लो है ये लग रहा है मेरा, जो लेग है ये रनिंग है, काफी छोटा हो रहा है ये, देखिए ये है।
जी।
अब ये वाला जो लो है ये रनिंग है, ये वाला लेग। अब लग जाने के बाद में ये लगा, अब ये स्विंग लो है या नहीं ये कब पता चलता है? अभी तो ये रनिंग है ना,
जी।
अब अगर इसको नीचे जाना तो फिर नीचे चला जाएगा, तो ये फिर स्विंग लो कहाँ से रहा? तो स्विंग लो कंफर्म कैसे होता है कि प्राइस जब हाई ब्रेक कर देता है ना अपना विद वॉल्यूम, तो प्रीवियस स्विंग जो लो होता है हमारा ये कंफर्म स्विंग लो होता है।
हाँ।
इसके बेसिस पर फिर हम लोग आगे अपने लेवल स्टॉक करते हैं, इसीलिए।
सर और एक बात है, आ, अभी अभी उसके बाद दो कैंडल ब्रेकआउट हुआ ना सर।
हम्म, ठीक।
हाँ, तो थर्ड कैंडल ब्लैक ब्रेकआउट हुआ तो उसका लो हम मार्क करेंगे ना?
हाँ, यहाँ पर इसका लो मार्क करेंगे क्योंकि ये स्विंग है।
उसका लो मार्क करेंगे,
हाँ, लो एंड हाई बोथ।
दोनों मार्क करेंगे।
हाँ, जब हमें स्विंग हाई की जरूरत होगी तो हाई मार्क करेंगे, अदरवाइज जब कैंडल्स को हम लोग ऐसे पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर तो फिर हम लोग लो को भी मार्क कर लेंगे।
जी। और अ, ये अब हम रनिंग मार्केट में वो फाइव मिनट में इसको एनालाइज करेंगे ना?
हाँ, रनिंग मार्केट में डेली टाइम फ्रेम पर कोई लेवल नहीं निकालते,
और एक ट्रिक बताया था सर, उस उस वक्त मेरा इंटरनेट का प्रॉब्लम हुआ था, वो
तो उसकी तो फिर रिकॉर्डिंग लेनी पड़ेगी आपको।
तब नहीं, वो ब्रेकआउट हुआ था ना सर, ब्रेकआउट कैंडल के बाद तो
निकल गया, ध्यान से निकल गया मेरे,
बोला था, तभी मेरा इंटरनेट खराब हो गया, उस- वो पार्टी सुन नहीं पाया मैं।
ओके, वो ध्यान से निकल गया क्या था।
आपने एक ट्रिक बोला था उसमें, मतलब वो कभी भी ये होता है। एक्चुअली क्या बोला था, ये अगर ब्रेकआउट वॉल्यूम ब्रेकआउट हो कि प्राइस ब्रेकआउट होता है तो उसके बाद सभी वॉल्यूम ब्रेकआउट की क्या क्या बोला था आपने, तभी मेरा इंटरनेट खराब सुना ही नहीं दिया मुझे बराबर।
कोई ना, कोई ना, कोई ना, कोई ना, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम रिकॉर्डिंग दे देंगे आपको, देख लीजिएगा।
सर आपने फ्राइडे के दिन एक ट्रेड पोस्ट की थी, उसमें 200 पॉइंट मार्केट नीचे खुली थी, डे फ्रेम डे टाइम फ्रेम में भी प्राइस नीचे जा रहा था और उसमें आपने बाई साइड की ट्रेड ली थी और आपने कहा था 427 तक जाएगा और 427 तक गया और उसके बाद फिर जहां से स्टार्ट हुआ तो 417 में पहुंच गया।
दीजिए। उसके नीचे आ गया। हाँ,
सर उसमें आपने क्या वो रीडिंग थोड़ा दिखा दो एक बार।
स्टॉक कौन सा था अपना? स्टॉक का नाम क्या था? हमें स्टॉक का नाम नहीं याद।
सर हमें भी भूल गया, 427 तक गया था, क्या नाम था उसका?
हाँ हाँ, हमें मालूम, बहुत अच्छे से मालूम है। हम्म आईटीसी एग्जैक्ट।
आई टी।
ये जो देख रहे हो ना, जो हमने मार्क किया हुआ है, एक बजकर तीस मिनट की कैंडल, डेट क्या है? तेरह मार्च की। तेरह मार्च की कैंडल पर आ जाओ, ये वाली कैंडल। यहाँ पर क्या है, इसने स्विंग लगाया था, ये वाला पॉइंट, स्विंग हाई लो। अच्छा, ये वाली जो कैंडल थी जिसने स्विंग लगाया था, अभी जैसे हम लोग हाईज मार्क कर रहे थे, वैसे यहाँ पर देखिए हमने इस कैंडल का हाई मार्क किया था यहाँ पर, और ट्रेड करने की एग्जैक्ट जो हमें पोजीशंस मिली थी वो हमने इसी जगह पर अपने सपोर्ट्स को आइडेंटिफाई के, करके यहाँ पर अपना ट्रेड लगाया था इस एक जगह पर। अब यहाँ पर जो टारगेट है वो हमने कैसे निकाला था, जो चार सौ तेरह मार्च की जो कैंडल है लोअर टाइम, ये अच्छा डेली टाइम फ्रेम पर ये हमें पॉइंट ऑफ एक्शन मिला कि हमें ट्रेड्स लेने कहाँ से। ये मेरा स्विंग पॉइंट था लो। अगेन देखिए, अब ये चौदह मार्च की कैंडल स्टार्ट हो गई, नौ बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल। ये है पंद्रह मार्च की कैंडल जिस दिन हमने ट्रेड किया था। हाइज लो हाई लो। अब आप बताइए यहाँ पर हो क्या रहा है, जितने भी स्विंग्स लग रहे हैं इस जगह पर हो क्या रहा है। जितने भी पॉइंट अभी हम मार्क कर रहे हैं ना, सबसे बड़ी चीज कि ये रिट्रेसमेंट्स अभी नहीं हुए इस जगह पर। स्विंग लगा, ये तो दोनों तो एक ही जगह पर है, इनको इग्नोर करो, ये दोनों सेम पॉइंट्स हमें दे रहे हैं। लेकिन ये वाला जो जोन था हमारा, ये वाली कैंडल एक बजकर तीस मिनट की कैंडल का एग्जैक्ट यहीं पर तुम निकले थे, चार सौ सत्ताईस रुपये पैंतालीस पैसे, यही तो टारगेट था अपना, यही रिवर्सल था। हमें ये नहीं मालूम था कि मार्केट इतनी बुरी तरह से नीचे की नीचे भी गिर जाएगी, ये तो अच्छा हुआ हम यहीं पर निकल गए थे।